जिवें ही प्यारे दर्श को सर्दी आउंदिया, सर्दी देवे सानू, मिठा खानू, यानि पंजीरी खानू बड़ाई जी करदा स्वादरी तब बहुत हुंदिया, बंदेदा खानू जी करेगाई सो क्यों जी तुसी कारदा के वाद है, बहुत वदिया, पर कारदा क्यों ओ नहीं जी फिर जी राक राक के मलाई उतारतार के बनाओने, ए असली क्यों ओ नहीं है, जी साड़े बजुरगाने परियो कीता जी हिमत कर सागते जी ते कर लो, दो दो नहीं लेके आओ, किसे डेरी तों कर दा, दो दा बहुत वदी अगाल है, उन्हों तुसी हारे दे विच गर्म करो, लाल हो जाए, दो दी मोटी मलाई आजे, फिर उन्हों जाग लाओ, जाग लाके, रेड़कना जीड़ा है, उ करो दा, रेड़का पाओ, फिर ओदे विच जीड़ी मखनी निकलेगी, मखनी तों जीड़ों तुसी पिंग लाके के उतियार करोगे ते एग होएगा, असली क्यों, जीड़ा तानू खराबिया नहीं करेगा, ते तानू फैदे फैदे करेगा, अगर पंजीरी बनोनी है, एक तानू थायरेड दी प्राबलम है, बहुत आत विच लोग का नू है गिया, ओ मखने जरूर पाओ, पंजीरी दे विचे, अपा खीरते वी गल करना, किड़ी कड़ी चीज किनी पाओ, मैं तो अनू समझा आदा वांगा, तरीका किया है, ता मखने तुसी पाओगे ता ओदे ना तो अड़ी थायरेड वाले पेशेंट्स नो बहुत अच्छा फायदा करेगा, बदाम तो सी पौने पौने या, बदाम सारा साल जड़ो मर्जी खा लिया, गर्मी चीपियोंगे खाने या, पर पंजीरी तता उनू पीस के पौने पहनगे, सो असी सारी चीज जानू पी कांजू दे आड़ फैदे ने बदाम सेत लेई, तो अड़े दिमाग लेई, प्रोटीन दे पक तो बहुत अच्छा है, इसलिए तुसी जरूरे नू पालना, ते कांजू पालने क्योंके ए फेफड़ा नो ता करना, ते सर दी फेफड़ा ने रोग बहुत ज़्यादा हों जाँ दे नुक्सान जड़े काट जाँदीआ, तो ऐसलिए साधे बजरूगा ने शुरू किता, भी बंदे ने पूरी गर्मी डे अंदर की खादा हों दा, कादे उनने तर्बूज खादा, कादे उनने खरूबजा खादा, कीरा खादा, अगर कोई जा नुक्सान सरी दे व दाल और रोगां दे विछ बहुत अच्छा फैदा होंदा है तो कहने दा मतलब एक तरांदा एंटी डॉट है ता डेली स्रीदे लई उन्हा रोगां लई जिड़े स्रीदे विच कोई बैठे ने किसे चीज ना रोग होया किसी चीज दे खान डाल होया तो उस चीज दे बीज दा फैदा होनदा है तो ए तुसी जरूर पाले ने ने खासकस ऐसी ऐसली पावाँगे क्योंके नजला जुकाम छिकां एरेशा काफी लोकान बन दा है तो खासकस जिड़ा है ओधिछ बहुत अच्छा फैदा कर दिया ये सानू विच जरूर पालने चाही दिया और जिननों तुसी याद रखे आजे ओ मैं अगे जाके दसांगा के केड़ियां केड़ियां बजरुगानी स्पैसल चीज़ां आप पाके देंगे पर तुसी अखरोट आप भी खाने है और जदो बजरुगानों बढाके देना ओदे विची पाउने क्योंके गोड़्या ली बहुत चंग बच्चाँ दे स्रीज ली चंगा मगात्री इदे विच हुना इसलिए इन्हों सी जरूर पामांगे देना अ CP собир आगे नो मैंसी चारे पामांगे देना आज और प्र不管 पार होन इन्हों थोड़ा जा आप आड़ाड शरेणियां वास्ते रखांगे कि अगर एक पंजीरी तुसी बनावनियां तक कितना बनावनियां ए थोड़ी जी गाल कार लिए उस तो बाद असी बजुरगाँ वाले और और ता वड़ी पंजीरी ते आमांगे बनावन दा तर अगर तुसी अद्धे छोले पालन दे हो पुझे होए या अद्धे तु काट पालन दे तो ओधे ना एच वहत वदिया स्वाधिश्टी बनेगी और तरीका की यहां कि आटा जड़ा तुसी छोले आंदा होवे पामें दूज्जा एक किलो लोगे नाल तुसी एक किलो क्यो रखना और इन्हों जड़ी वी द्वाई तुसी पॉनियां इन्हों त्यार करके तुसी थल्ले पाउना आजे यानि कि द्वाईयां जड़ो तुसी एन्नों कड़ाई नू अग्ट तो उतार लिया ते फिर द्वाईयां मिलाया तुसी उत्ते नहीं मिला दनियां उत्ते यह भी खांड जेड़ी पाऊनी है ओजड़ी देशी खांड पाऊ ता जादा ठीक है जेकर वर्वधिया बनावने है विकारदी शक्र होए ते शक्र पाके रांगता पामे सोना ना बने पर एस सेत लही जादा वर्वधिया सोनी होए जेगी इस गलता ख्यार रखना उना बहुत ही अच्छा फैदा करदा है इसलिए तुसी सिंगाडे जड़े ने जरूर पाले ने लोद जड़िया और ता लेडिज आवदे स्रीर वास्ते फायदे वास्ते इन विच पा सकते हैं ने स्वपारी नों भी पाया जा सकता है सो ए चार चीज़ां कमर कस सिंगाडा लो जड़ा है खास खास पालवे सो एक एक जड़ी खोपरा है जड़ा ठूटी है ओ तुसी पाउड़ी बंद करदो थांते बंद ना रही है जिन्हों गोटा जा गोट कैदन देओ ओ लेके आया करो अगर उन्हों कटन तो बाद अंदरो काड़ा निकले फिर नहीं बौनागा ठूटी नो बंद करदे हो क्योंकर ठूटी देविच की होंदा है कि कटन तो बाद उन्हों तजाब वगरा लादन देने ते जड़ा तजाब वगरा होंदा है ओ तो अड़ेली नुकसान करदा है तो उदे कदे भी तुसी ठूटी नो तजाब लगी होई नो परियोग नही तो दुज़ा किया कि जिननानने काली मिर्च पाओनी याि ता काली मिर्च जड़िया सेत वासते बहुत चंगी या पर सिर्फ 10 ग्राम पाओनी या इसो जादा पाली तो आड argधली कुड़तनद कब तो यह सली तो सी उसी काली मिर्च नो बहुत थोड़ा पाओना है तुसी कांजू पादेओ बदाम मगच खास-खास अकरोट गूंदा चार पाउन तो बाद बजुरगां दी पंजीरी देवेच तुसी उनना दे गोड़ियां दियां दर्दा ते सिरी दियां दर्दान मुखरक दे हुए अगर तुसी ओदेच सुन्द पादन देओ ते उनना ले बाठी का हाजमाना दा जड़ा है एस उम्रे का मज़र हो जाएंदा अगर तुसी ओदेच थोड़ी अजवैन भी पादन देओ पंजाक ग्राम ता ओदेना उनना दा डैजस्टिव सिस्टम अच्छा हो जाएगा ते उननों सौख्यां पाच जाएगे पंजीरी ऐस चीज़ दा तुसी जरूतियान करना है हां कुछ बज़ुर्गानों कल्ली क्यों आटा देनाल कल्ली अलसी भी पाके दिती जा सक दिया कुछ लोग अलसी खान दे शुकी ने ता उकल्ली अलसी खान फिर बाकी चीज़ां दे या अट नेक्स टाइम जड़ा है अलसी खान तो बाद फिर दूजीयां चीज़ां नों खालन क्योंके अलसी आपने आप दे विच बड़ी फायदे मन बज़ुर्ग वस्ता चे इसलिए कि पिशाब दी तकली बज़ुर्गानों बहुत हों दिया ता जे अगर पिशाब दी जलनों ठीक करना होए अखां दी बीमारियानों ठीक करना होए बज़ुर्ग वस्ता दे रिच अखां दी लाइट कमजोर हो जान दिया निगा कट जान दिया उते फैदा कर दिया और दे लबाव वात रोग जड़े वादे रोग हों दिया उते अलसी बड़ा चंगा फैदा कर दिया सो उना ली जिना दे स्रीच दर्दाने बजर्गां दे अकली अलसी बना के खान या पंजीरी खान ता बाकी जनल चीजां दे नाल नाल जेड़ा है ओ सुंड़ दा परियोग कर लेंगे ते उना दिया दर्दान दे विच उनों बहुत वड़ा फैदा करेगा हून रहे जा सारी या चीज़ां जड़ी आप पाउने यहां जनल गुंदा भी पासकते हैं सारा कुछ पाउन दे नाल उस तो बात तुसी एक चीज़ एक्स्ट्रा पाउनिया ओ पाउनिया सफेद मुसली सफेद मुसली अगर तुसी अच्छी क्वाल्टी दी सौ ग्राम पादें दे नाल की होएगा कि कदे भी तो अड़े पेट दे विच खराबी जाके चीज़ां नहीं करने गया क्योंके ओ एक फाईबर दा काम करेगा साबसफाई दा काम अगरेगा ते क्योंके आजिकल साड़े पेट जिडे ने उखराब ने साड़ा हाजमा कमजोर हैं सो इन्नों की करन इनना दे लड़ू बना लेने चाहिए वैसे रखलना पर एक चीज़ा ते आ रखना है कि इन्नों चबा चबा के बिलकुल हौली हौली राम नाल खाना है सिर्फ सवाद वास्ते लड़ू नों फटा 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 सवाद लेके पेट विच पाउंड दी कोशिश ना करे अगर इननों पेट दे मूँ दे विच चंगी तरना पीसना खोर पीस लो तो अड़ी लार जड़ी हो मूँ दी विच राल जाने चाहिए दिया फिर तो आनों इदे बहुत अच्छे अच्छे फाइदे मिलन गे इदना गर्म चीज़ दा सेवन जड़ा तुसी कर सकते हो कोई चाह दे काम कोई नी कर दे फिर सानों फाइदा उनना नी कर दी आज यहा खांड मेततारी खांड देविच जोड़ा वेट बदा दनी यहांगा सटे करनी निए सो मोटज आपने आपने असे करना तो होिसके करना कि frame हो एक किलो आटे दे विच एक किलो के वो दे विच एक किलो द्वाइऑने नाद एक किलो खांड पूंदेने ता उन्हों अदो किलो पालो केन्दे मतलब बहुत ज्यादा मिठा ना पाऊओगे तक फिर तौ भी डिया से कैलोरी n önemli जाएक एक्स्ट्रा तक फिर आपनों मजबूत भी बना लोगे ते नजारा ते से तो दो में बरकरा रेंगे सो पंजीरी नो बना के तुसी खाया जे वीडियो नो तुसी आंतों तक देखिया तो आड़ा बहुत बहुत तानवाद